आज हम लोग सम्विधान से संबंधित परस्मों को देखेंगे 600 परस्म का सम्विधान से है जो की सभी परिक च्छाओं के लिए उपयोगी है सम्विधान से इस से बाहर कुछ भी नहीं आये जाए चले शुरू करते हैं रच्छा लगे थो लाइक और सियर बढ़ाएए तब नों अच्छा अच्छा कोन्नेंट लाएंगे चलिए शुरू करते हैं सम्मिधान से समनित महत्पों प्रोश्म पहला दिया है सम्मिधान सभा में किस रियास्त के प्रतिनिजियों ने भाग नहीं लिया तो हैदराबाद के रियास्त ने भाग नहीं लिया सम्मिधान सभा में कुल कितनी महिला सदत से थी तो 15 महिला सदत से थी सम्मिधान सभा में देशित यास्तों के कितने पचनीधी थे तो 70 पचनीधी थे संसद को संविधान संसुधन का अधिकार किस अनुशेद में है तो अनुशेद 368 में संसुधन का अधिकार है संसद द्वारा पाइत विधयक राष्टपती द्वारा स्विक्रिती या फिर अस्विक्रिती का उलेख किस अनुशेद में किया गया है संस्कृति और सिक्षा संबंधी और धिकार का उलेक समिधान के किस अनुच्षेद में मिलता है अनुच्षेद 29 से अनुच्षेद 30 तक संस्कृति और सभेता से मिलता है सात्वे बित आयोग की अधि क्या थी? 1989 से 84 सात्वे बित आयोग की अधि थी सात्वे बित आयोग की अधियक्ष कौन थे? जेपी सेल्ट सधारन बिधायक से संबधित गति रोध को दूर करने के लिए संस्षत के दोनों सद्नों की संजुगत बैठक कौन बुलाता है? राष्टपती बुलाते हैं चलि आगे देखते हैं सिंधी भासा को किस संबेधानिक संसोधन के तहत आठवी अनुसुची मे जुड़ा गया ृक यह रएष्दवास संबेधानिक 2022 सर्सर्ट में जुड़ा गया सवतनत्र भारत के प्रथम उधोग वश अपूर्टी मंत्री कॉन थे? डर स्यमा परसाद मखर्जी थे सोतांत्र भार्ष के प्रसम कानून मंत्री कौन थे डाक्टर भीम राव अम्बेदकर थे सोतांत्र भार्ष के प्रसम खाद यौं किसी मंत्री कौन थे डाक्टर राजेनेर प्रसाद थे सोतांत्र भार्ष के प्रसम खान वा उर्जा मंत्री कौन थे बी एन गाडगिल थे सुतांत्र भारत के प्रथम गिरिह मंत्री कौन थे तो सरदार बलब भाई पोटेल थे अब 17 नमब देखते हैं सोतांत्र भारत के प्रतम रक्षा मंत्री कौन थे तो सर्दार बलदेव सी रक्षा मंत्री थे 18 नमबर देखते हैं सोतांत्र भारत के प्रतम राष्ट मंडल तथा विजेशी मामलो के मंत्री कौन थे पंडित ज्वाहरलाल नहरू थे उन्हेश नमबर सोतांत्र भारस के प्रत्थम डिलवे एवं परिवहन मंत्री कौन थे तो जान डाक्टर जान मत्हाई थे अब विश्नमगद देखते हैं सोतांत्र भारस के प्रत्थम बनीज मंत्री कौन थे तो C.H. भाभा थे चलिए एक ऐश नम्हर देखते हैं सोतंत्र भारत के प्रथम बित मंत्री कुन थे आरके सनमुखम सनमुगम सेटी थे सोतंत्र भारत के प्रथम सिच्छा मंत्री कुन थे तो डाक्टर मोलाना अबुल कराम अजाद थे सोतंत्र भारत के 23 नमबर सोतंत्र भारत के प्रथम स्रम मंत्री कौन थे तो जग जीवन राम थे चलिए 24 नमबर देखते हैं सोतंत्र भारत के प्रथम संचार मंत्री कौन थे तो रफी अहमद की दुगई सोतंत्र भारत के प्रथम सुचना वो पर सारंत्र था राजियों के मामलो के मंत्री कौन थे सर्दार बलब भाई पटेल थे सोतंत्र भारत के प्रथम स्वास्ट मंत्री कौन थे तो राज कुमारी अम्रीत कौर थी चलिए अगरा देखते हैं 27 नमबर सोतन्त्र भारत के में भासा के अधार पर गठित होने वाला पहला राज कौन सा था तो यह था अंध्रप्रदेश पहला राज जो की 1 अक्टूबर 1903 पर गठित हुआ था जो की भासा के अधार पर सोतन्त था चलिए 28 नमबर देखते हैं सोतन्त्र भारत के निगमार के लिए क्रिप्स मिशन भारत कब आया तो 1902 को आया था क्रिप्स मिशन सोतंतरता उपरांत गठित अंतरीम मंत्री मंडल में कानून मंत्री किसे बनाया गया तो भीमराव अंबेदकर को बनाया गया चलिए तीस नमर देखते हैं सोतंतरता का अधिकार का वर्णन किस अनुशेद में किया गया है अनुश्यद 29 से अनुश्यद 22 तक किया गया है चलिए अगला देखते हैं हिंदी को भारत की राजभासा के रूप में कब सुविकार किया गया भारत के नागरी का करतब्य होगा प्राकिर्ति के पर्यावरन का संदक्षन एवं सुधार यह कथन किस अनुश्यद में है अनुश्यद ए में है एक का ए में है बिधी के समक्ष समता कहां सरी गई है तो इंग्रेंट से लिगई है एक रहुए अनुश्यद ए 94 लमाः देखते हैं एक रहुए अनुश्यद को भारती संभिधान में किस संभिधानिक समसोधन के तःट जोड़ा गया दो आ देखते हैं एग रहुए अनुश्यद के चितने विशे प्रदाण किये गई है 19α एच 16a प्रदान किये ते चलिए 36 स्रमा देखते हैं बारहमी अनुसूची में कुल कितने विशे प्रदान किये गए हैं 18 विशे प्रदान किये गए हैं चलिए एकला देखते हैं 14 में बीत आयोग का गठन कब क्या गया था तो 1923 में 14 में 14 में बीत आयोग का गठन क्या गया था तो दहां बीत आयोग की ओधी क्या है तो 15 से 20 इसका ओधी है चो दहां बीत आयोग की अध्यक्ष कौन है बाई भी रेडी है चारीस नमा देखते हैं 1773 इसवी के रेगुलेटिंग एक्ट के तहट 1774 में कहां पर प्रथम उच्टम नयाले या स्थापना की गई तो यह की गई कुलकात्ता में एक तारीस नमा देखते हैं 1774 में कुलकात्ता में अस्थापीज उच्टम नयाले के प्रथम मुख नयाधिश कौन थे सर एलिजाह इंपे एलिजाह इंपे थे 42 से मा देखते हैं उनाइस सो तीरपान में गठी राज पुन्र गठन आयोग के अधियाक्ष कौन थे फजल अली थे 43 नमा देखते हैं 1966 में किस संबेधानिक संसुधन के तहट चुनाव अयोग के अधिकारों में परिवरतन कर उच नयाले को चुनाव याची का सुनने का अधिकार दिया गया है तो उनाइस संबेधानिक संसुधन में दिया गया है 24 नमा देखते हैं 1991 इस भी में कौन सबेधानिक संसुधन करके दिल्ली को राष्टीय राज भानी बनाया गया तो उनहत्तरमा संभिधान संसुधन करके बनाया गया दिल्ली को था 25 नमबर देखते हैं 26 नॉम्बर उन्हीं सो उन्चास को संभिधान के कुल कितने अनुछेद लागू किये गए थे 26 नमबर देखते हैं 296 सीटों पर संभिधान सभा के लिए हुए चुनाव में कांग्रेस में कुल कितने सीटे जिती थी दूसर आठ सीटे जिती थी 26 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए निसुल्क एवं अनिवार सिक्षा के अधिकार का उलेख है अनुछेद 21 को में ये चुनाव से 14 वर्ष के बच्चों के निसुल्क सिक्षा से समभिधित है चले गए देखते हैं 44 नमबर 84 में समभिधान समसोधन अधिनियम 21 के द्वारा किस वर्ष तक लोग सभा एवं विधान सभा की सीटों की संख्या में कोई विर्धी या कमी नहीं की जा सकती तो 2026 तक कोई कमी या विर्धी नहीं हो सकती है यही रहेगा जोर है वही रहेगा उसके बाद विर्धी या कमी हो जाएगी लेगला देखते हैं 49 नमबर 99 में समभिधान समसोधन को किया गया दुए चौदह में इस समसोधन के तहतरा स्टिये नियाईक नियुक्ति अयोग की स्थापना का प्रवधान किया गया चले 50 नमबर देखते हैं और आज का लास्ट कोस्टन देखते हैं इससे आगे अगला विडियो कल लाएंगे तो उसको देखेंगे और 600 का लगतार ये स् जितना ही चले छोटा-छोटा विडियो रहेगा तो अच्छा रहेगा 1560 नमबर संबीधान सभगा में प्रांतियत अथा देशिर यस्तों के कितने लाह की अबादी पर एक प्रति नीधी को चुना गया था तो दोस की अबादी पर चुना गया था ठीक है अच्छा लगा त और लाइक और शेयर किजिएगा और कोमेंट भी किजिएगा धन्य बाद